नमस्कार आप देख रहे एक न्यूस 24 और मैं हूँ स्वाती आपके साथ भारतिये जनता पार्टी जहां एक तरफ केंद्र सरकार के 9 वर्स पूरे होने पर 9 वर्स बेमी साल के तहट जन संपर कभियान निकाली हुई है जिसके माध्यम से भारतिये जनता पार्टी के कारिकरता तथा मंतरी लोगों के बीच जा रहे हैं और किंद्र सरकार द्वारा नौ वर्स में किये गए सभी विकास कारियों तथा अगामी कारियों की ज्यानकारी लोगों तक पहुचा रहे हैं अभी कोई मुद्दा नहीं है और हर बात पर निशाना ही साथ रहे हैं सबसे पहले तो उनको नौ साल का अपना हिसाब किताब देना चाहीं जन्ता को जो जन्ता के साथ वादा किये थे वो वादा पूरा नहीं किये चाहे गरीबों के पका मकान बनाने की बात हूँ या एक वर्ष में दो कड़ों वेरोजगारों को नौकी देने की बात हूँ तो हर मुद्दे पर ग्यंदर की सरकार विफल रही है वो नो साल बे मिसाल का अपना गिनाना चाहिए महिलाओं के लिए कुछ नहीं किये तो ये और अभी जो गरीबी है गरीबी पर कोई बात नहीं हो रही है वेरोजगारी पर बात नहीं हो रही है खाने पीने की चीज से लेके हर चीज में ट्रक्स लगा दिये है इतना कि हमारी सरकार जन्म से लेके अंतिम सांस तक के लिए योजनाय चलाई जाती है, सब को लाव दिया जाता है, लेकिन उनका तो केंद्र की सरकार का जो रवया है, आप सभी लोग देख रहे हैं, कि खाने पिने की पदार्थों में GST लगा के, इतना ही नहीं, मफन में भी GST लगा दिया, तब उन लोगों को जो अपना वादा किये थे देश की जनता के साथ, वो तो पूरा किये नहीं, लेकिन अब फिजूल का वो लोग चर्चा करते हैं, अभी विपक्च को एक जुट करने के लिए हमारे नेता माने मुख्मंत्री जी, एक जुट कर रहे हैं तो इससे वो लोग गभला रहे हैं, बेचैनी है, किस बात की बेचैनी, जनता तो उप्च की है केंदर की सरकार से, भाजपार की सरकार से, आने वाले समय में 23 तारी को महागटवंदन के नेताओं की जुटान होगी, और आगे का रास्ता जो है एक रनलिती बनेगा, और देश में जो उनकेंद सरकार के खिलाफ माहोल है, उसको गोलबंद करेंगे, यह हमारे नेता कर रहे हैं इसे ही तमाम खबरों के लिए बने रही है, अमारे साथ धन्यवाद